अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Learning with Xee. So आज के इस लेक्चर में मैं ट्वेंटी सेवन लेक्चर से लेकर थर्टी तक डिस्कस करने वाली हूँ। सो अपडेट रहने के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। So let's begin. Chapter number twenty seven में बेसिकली डिस्कस किया हुआ फ़िल्म इंडस्ट्री के बारे में डिस्कस किया है इसमें इन्होंने। अब जो फ़िल्म इंडस्ट्री थी वो Subcontinent में मतलब इंडिया और पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी हुई थी। इसके अलावा इसके स्टार्ट में जो था मतलब जब इंडस्ट्री स्टार्ट हुई थी तो 1896 में हुआ ये कि जब इंडिया ने जो थी मूवीज़ बनाना शुरू की, शॉर्ट मूवी बनाई उन्होंने सबसे पहले ल्यूमियर्स ब्रदर्स के नाम से, मतलब एक उनका समझ लें क्योंकि प्रोड्यूसर्स थे, उन्होंने मूवी बनाई। वो उनकी पहली मोशन मूवी शॉर्ट मूवी थी। 1930 के जो थी ड्यूरेशन उसमें 200 फिल्म्स ओवर the year बनना शुरू हो चुकी हुई थी। उसके बाद उनकी साउंड फिल्म्स की प्रोड्यूसिंग स्टार्ट हो गई। फिर 1931 में ये सारा काम हुआ उनकी साउंड मूवीज़ का। और फिर 1930 टू 1940 तक जब ये पार्टीशन के क्राइसिस चल रहे थे उस टाइम पे जो Subcontinent में लोग थे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मूवीज़ बनाना शुरू किया। मतलब कि जो उनका प्लॉट था, जो उनकी स्टोरी लाइंस थी, वो सोशल इश्यूज़ की तरफ चली गई थी कि मतलब कैसे पॉलिटिकल और सोशल सोशल इश्यूज़ आ रहे हैं और क्या क्या मतलब कि लड़ाइयाँ और वो सारा जो मसले हो रहे हैं वो सब कुछ। और अब जो बॉलीवुड था वो पॉपुलर और था, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुका हुआ था उस टाइम पे। और वहाँ पे कुछ एक्टर्स थे जो काफ़ी ज़्यादा फेमस हो चुके थे, जैसे कि देवानंद, दिलीप कुमार और राज कपूर, इनके नाम भी यहाँ पे मेंशन है। अब जो कंट्रोवर्सीज फेस करनी पड़ी उसमें जो फर्स्ट पॉइंट था वो था ये एक्यूजन टू प्लेगरिज्म। अब इसमें हुआ कि बेसिकली इसका मतलब ये है कि किसी की कंटेंट को या किसी की लाइंस को कॉपी करना। अगर लिटरेचर में हम इसका मतलब देखें तो उसमें सिंपल से इसका मतलब है कि आप किसी दूसरे पर्सन के टेक्स्ट को कॉपी करो, मतलब उसको ना पता हो। बट जब इंडस्ट्री स्टार्ट हुई थी तो इतनी ज़्यादा प्रोडक्शन हो रही थी उस टाइम पे और इतना मतलब लिमिटेड बजट था, जिसकी वजह से जो राइटर्स थे उन्होंने आइडियाज़ को और प्लॉट लाइंस को जो था वो कॉपी करना स्टार्ट कर दिया हुआ था। But with the passage of time जो कॉपी की रीइंफोर्समेंट थी वो काफ़ी हद तक के इम्प्रूव हुई, मतलब कि लोगों ने कम कर दी, जिससे उन्हें अवेयरनेस मिलती गई कि नहीं ये काम गलत है, तो उन्होंने इस काम को स्टॉप कर दिया। अब इसके प्री टाइम सिनेमास की बात करें तो सिनेमा से पहले जो था Subcontinent में स्टोरी टेलिंग जो थी वो बाय हैंड हो रही थी, मतलब कि जैसे टैबलोज चलते थे थिएटर्स में, ड्रामाज वगैरह बनते हैं, उस तरीके से स्टोरी टेलिंग भी शुरू हुई थी। जब ट्वेंटी सेंचुरी में सिनेमाज बने तब इंडस्ट्री ने ज़्यादा इंक्रीजमेंट की और उसके बाद जो था ट्रेडिशनल आर्ट म्यूज़िक वगैरह भी स्टार्ट हो गया था बनना, मतलब सिनेमाज में डांस और वो सारा कुछ जो था वो वीडियोस में, मोशन पिक्चर्स में बनना स्टार्ट हो चुका हुआ था।
और इसके अलावा ये जो नेक्स्ट चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं, इसमें बेसिकली जो थे राजा हरीश चंद्र के बारे में लिखा है, उनका मेंशन किया हुआ है। उसके अलावा इसमें साउंड सिस्टम के बारे में बात की गई है, इसमें इंट्रोडक्शन है, कोई शांतराम और महबूब ख़ान थे जिनका ज़िक्र किया गया, मतलब बेसिकली वो इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखते थे। और उसके अलावा इसमें तमिल मूवीज़ के बारे में भी काफ़ी हद तक ज़िक्र किया गया कि तमिल मूवी बनना शुरू हो चुकी थी, उनकी भी इमर्जेंस शुरू हो गई थी। और ओवरऑल ये जो टाइम था इसमें जो इंडियन सिनेमा था वो उसकी जो इंडस्ट्री की बेसिक्स थी, जो इंडस्ट्री का मेन था, वो उसमें उसकी फाउंडेशन बेसिकली लेड हो रही थी। और ये सारा इसमें जिक्र है, ये भी देखें, ये महबूब ख़ान के बारे में लिखा हुआ है, बिमल रॉय के बारे में, राज कपूर के बारे में, उसके अलावा पाकिस्तानी इंडस्ट्री के बारे में इसमें थोड़ा सा लिखा है। जो थे हरीश राजा चंद्र, उन्होंने मूवी बनाई थी द डॉटर ऑफ टुडे, उसके बारे में इसमें लिखा हुआ है। और काफ़ी पंजाबी मूवीज़ के बारे में भी इसमें मेंशन किया गया। अब चैप्टर नंबर ट्वेंटी एट की बात करें तो इसमें बेसिकली ये बताया गया कि Film Media को जो था Subcontinent पर Pakistan पे क्या इफ़ेक्ट्स थे। इसमें बेसिकली डिस्कस इसके इफ़ेक्ट्स हुए हैं, उसके अलावा कुछ एक्टर्स के नाम हैं और ये सारा कुछ है। अब जैसे कि लाहौर के बारे में इसमें मेंशन किया गया कि लाहौर ने एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया था अर्ली फिल्म इंडस्ट्री में और उनके टैलेंट को डायरेक्शन दी थी। उसके अलावा जो था nineteen eight eighteen ninety six to nineteen forty seven तक भी जो थे आर्टिस्ट वगैरह थे, उन्होंने काफ़ी कुछ काम किया इसमें और भी काफ़ी चीज़ें नहीं आई। और इसमें बात की गई है राजा हरीश चंद्र के बारे में, जिन्होंने एक मूवी प्रोड्यूस की थी the daughter of the day, the daughter of today, जिसमें मेंशन उन्होंने किया काफ़ी कुछ। और उसके अलावा ये सिग्निफिकेंट मूवी थी इंडिया में और ये पहली मोशन फिल्म थी, इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। अब बेसिकली Subcontinent में जो इंडियन एक्टर्स हैं उनकी जर्नी को डिस्कस किया गया इस चैप्टर के अंदर। उसके अलावा इसमें पंजाबी फिल्म्स के बारे में डिस्कस किया गया, फोक मूवीज़ के बारे में भी डिस्कस किया गया काफ़ी हद तक। और इस चैप्टर में इसके अलावा जो थे काफ़ी सिंगर्स, प्रोड्यूसर्स, एक्टर्स और डायरेक्टर्स के बारे में डिस्कस किया जिनकी जर्नी इस दौरान चल रही थी। और अब अगर Pakistan के बात कर लें तो इसमें जो था Pakistan के बारे में भी काफ़ी कुछ डिस्कस किया है, लाइक नाइनटीन से पहले जो मूवीज़ बनी, मतलब पार्टीशन से पहले नाइनटीन फोर्टी सेवन से पहले की जो बिगेस्ट मूवीज़ थी उसके बारे में डिस्कस हुआ। फिर जब पार्टीशन के बाद मूवीज़ बनी, जैसे कि नाइनटीन फोर्टी एट में और नाइनटीन फोर्टी नाइन में मूवीज़ बनी, उनके बारे में डिस्कस किया गया। जैसे नाइनटीन फोर्टी एट में तेरी याद और नाइनटीन फोर्टी नाइन में ये फेरे मूवी बनी, उसके बारे में है। उसके बाद कुछ चेंजेस आए इसमें, मतलब बेसिकली जो चैप्टर में मेंशन है कि इंडस्ट्री में कुछ चेंजेस आए, जो मूवीज़ थी वो काफ़ी फेमस होना शुरू हो गई। फिल्म इंडस्ट्री बहुत हद तक फेमस हो चुकी थी, बिल बोर्ड्स फेमस होना शुरू हो गए, मूवीज़ के थ्रू डिफरेंट कल्चर्स जो थे वो इंट्रोड्यूस हुए, डिफरेंट लैंग्वेजेस इंट्रोड्यूस हुई। जैसे कि पिछले चैप्टर में हमने तमिल इंडस्ट्री के बारे में बात की, तो पहले लोगों को इतनी अवेयरनेस नहीं थी कि मतलब कितनी लैंग्वेज हैं, क्या है। Through language, through industry languages का पता चलने लगा कि कितनी लैंग्वेजेस हैं, और तकरीबन पूरी दुनिया में सेवन थाउजेंड अबव लैंग्वेजेस हैं। उसके अलावा कल्चर्स का पता चलने लग गया कि कौन कौन से कल्चर्स हैं कंट्री में या ओवर द वर्ल्ड वाइड कैसे कल्चर्स चल रहे हैं। इन सब चीज़ों के बारे में इस बारे चैप्टर में डिस्कस किया गया। अब चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन की बात करें तो इसका बेसिकली जो मेन टाइटल है वो Propaganda. अब बेसिकली Propaganda होता क्या है, पहले तो हम ये डिस्कस कर लें। Propaganda हम किसी ऐसे प्रोसेस को कह सकते हैं जो कि किसी स्पेसिफिक चीज़ के बारे में कोई एक कोई इन्फॉर्मेशन दे, वो फॉल्स भी हो सकती है, वो ठीक भी हो सकती है, वो मिसलीड भी कर सकती है इन्फॉर्मेशन, और उसको ओवरऑल स्प्रेड किया जाए। और अगर इसकी मैं इंग्लिश में डेफिनेशन बताऊं तो इस तरीके से, a method of spreading a specific point of view to emphasize the belief of a specific group. किसी भी स्पेसिफिक ग्रुप के जो बिलीव्स हैं उनको एम्फेसाइज करने के लिए कोई पॉइंट ऑफ व्यू जो रखा जाए, जो स्प्रेड किया जाए, उसको हम कहेंगे Propaganda. अब बेसिकली इसके थोड़ी सी इसके बारे में हिस्ट्री के बारे में मेंशन किया है कि स्टार्ट कहाँ से हुआ। अब इसमें इसकी तीन बेसिक टाइप्स हैं। पहली टाइप है इसकी वाइट Propaganda. अब वाइट Propaganda में हम क्या करते हैं, इसमें जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन होती है, मतलब कि जहाँ से इंफॉर्मेशन आ रही होती है वो डेफिनेट होता है, मतलब कि वो आइडेंटिफाइड होता है, हमें कंफर्म होता है कि जहाँ से इंफॉर्मेशन आ रही है वो करेक्ट है, उसमें कोई भी मतलब कि गलत बात नहीं की गई। अब अगर हम इसकी एग्जांपल लें तो इसकी एग्जांपल ऐसे जैसे कोई गवर्नमेंट या कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो रही है गवर्नमेंट की तरफ से, सो वो गवर्नमेंट बताती है कि हम लोग ये अनाउंसमेंट करें और ये जो आइडिया है या ये जो भी हम काम करने वाले हैं ये एक्यूरेट है। अब अगर हम ग्रे Propaganda की बात करें तो इसमें बेसिकली जो स्पॉन्सर्स हैं या जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है उनका पता नहीं होता कि कहाँ से इंफॉर्मेशन आ रही है, क्योंकि जो ग्रे Propaganda है उसका बेसिकली मतलब ही ये है कि उसमें सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्लियर नहीं होती। अब अगर इसकी एग्जांपल हम लोग लें तो अब जैसे हमारी न्यूज़पेपर्स एजेंसीज चल रही हैं उसमें काफ़ी ऐसी न्यूज़ होती हैं जो मतलब कि कभी-कभी अननोन सोर्स मिल रही होती है, हमें उसमें क्लेरिफाई नहीं किया होता कि कहाँ से इंफॉर्मेशन आ रही है। समटाइम्स उसे हाइड करने के लिए ऐसा करते हैं, समटाइम्स किसी सोशल इशू से बचने के लिए भी ऐसी जो है वो स्टेप्स उठाते हैं। तो बेसिकली ग्रे Propaganda का मतलब है वो ऐसी इंफॉर्मेशंस जिनका जो सोर्स है वो हाइड हो। अब अगर ब्लैक की बात करें, ब्लैक Propaganda की, तो उसका बेसिकली मतलब ये है कि प्रॉपरली फॉल्स इन्फॉर्मेशन होती है, मतलब ये इन्फॉर्मेशन मिसलीड करती है, और इसका जो बेसिक पर्पज़ है या जो उसका गोल है इस इंफॉर्मेशन का, वो ये है कि मतलब किसी के स्पेसिफिक ग्रुप को या किसी पॉलिटिकल पार्टी को डैमेज करने के लिए इस किस्म के जो प्रोपोगंडास बनाए जाते हैं। अब इसकी दो टाइप्स के बारे में और बात की गई है तो इसके दो टाइप्स, एक फास्ट है और एक स्लो है। अब जो फास्ट है बेसिकली मैस मीडिया में या जो उसका अनदर मैनर है उसमें ये है कि जैसे फास्ट मीडिया में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के तौर पर जो हमारी न्यूज़ या जो प्रोपागेंडास फ़ौरन स्प्रेड हो रहे होते हैं, जैसे न्यूज़ होगी हमारी या फिर न्यूज़पेपर्स हो गए, टीवी, रेडियो, टेलीविज़न वगैरह में। और जो स्लो Propaganda है उसमें हमारी बुक्स आ जाती हैं या बाकी जो मैनुअल्स वगैरह आ जाते हैं इसमें, या कोई हमारी एजुकेशनल या सोशल एक्टिविटीज़ वगैरह ऐड हो जाती हैं। अब अगर इसके रेवोल्यूशन की बात करें Propaganda की, तो जो Propaganda जो उसकी हिस्ट्री है वो बेसिकली जो है अभी न्यू नहीं है, वो काफ़ी लॉन्ग हिस्ट्री है, मतलब बहुत पुराने टाइम से यूज़ हो रही है। मतलब सदियों पुराने जो सिविलाइजेशंस थी वो भी Propaganda को यूज़ करती थी। मतलब आर्म फोर्स जो थी हमारी, जो आर्मी थी उसको बूस्ट अप करने के लिए, मतलब उनकी जो थी वो स्पिरिट इंक्रीज़ करने के लिए जंग के दौरान वॉर्स में तब भी Propaganda यूज़ किया जाता था। उसके अलावा जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ आई हैं, जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं, वो पब्लिक सपोर्ट को भी विन करने के लिए Propaganda यूज़ करते हैं। मतलब ऐसी पॉलिसीज़ और आइडियाज़ देते हैं Propaganda के थ्रू जिससे जो थी पब्लिक जो है उनकी सपोर्ट करती है। अब अगर हम कल्चरल Propaganda की बात करें तो इसमें ऐसे है कि एडवर्टाइजमेंट और जो पब्लिक रिलेशंस हैं वो परमानेंट फीचर्स बन चुके हैं वो उधर के जो कल्चरल जगह हैं, जो लैंडस्केप्स हैं उनकी वहाँ पर। इवन जब अमेरिकन रेवोल्यूशन भी हुई थी तभी Propaganda काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया गया था। अब अगर वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू की बात करें जो nineteen ninety fourteen to nineteen forty five तक रही, तो जो वर्ल्ड वॉर वन थी इसमें भी प्रॉपरली Propaganda काफ़ी हद तक यूज़ हुआ था। मतलब सिविल सपोर्ट हासिल करने के लिए यूज़ हुआ, आर्मी को जो था वो उनकी स्पिरिट इंक्रीज़ करने के लिए, उन्हें बूस्ट अप करने के लिए भी Propaganda यूज़ किया गया। इसके अलावा एक इसका एक सिग्निफिकेंस यूज़ भी था Propaganda का, वो ये कि जब वर्ल्ड वॉर वन हुई थी तो जर्मनी और ब्रिटेन जो थे उन्होंने सिंपैथी हासिल करने के लिए भी Propaganda काफ़ी हद तक यूज़ किया था। उसके बाद जब वर्ल्ड वॉर वन में इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई, डेमोक्रेटिक और गवर्नमेंट Propaganda में ये ऐड होता है टॉपिक, जब इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई Propaganda के बारे में तब पता चला कि जो थी यूनाइटेड स्टेट जो थे उन्होंने नेगेटिव कॉन्टोनेशन से एसोसिएट किया था। और उसके अलावा जो रेडियो की डेवलपमेंट थी उसने भी Propaganda में और जो जो डेमोक्रेटिक सर्कमस्टांसेस थे हमारी कंट्री में जो डेमोक्रेसी चल रही थी उसमें भी काफ़ी ज़्यादा Propaganda ने अपनी अहमियत हासिल की है। और तब उन्होंने जो थे यूनाइटेड स्टेट उन्होंने दो एजेंसीज बना दी थी Propaganda जो थे वो स्प्रेड करने के लिए, एक ओ डब्ल्यू आई और एक ओ एस एस।
ये जो थी, ये दोनों एजेंसीज का बेसिकली काम ये था कि जो प्रोपागेंडास बन रहे थे उनको ओवर द वर्ल्ड या जितने उन्हें टाइम या जितना उन्हें एरिया चाहिए होता था उसमें वो उसे स्प्रेड करते थे। अब अगर ये वर्ल्ड वॉर टू की और कोल्ड वॉर की बात की जाए तो इसमें भी प्रो Propaganda जो था वो काफ़ी हद तक इन्वॉल्व रहा। अब वो इन्वॉल्व इस तरह से रहा था कि जो गवर्नमेंट थी वो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल लेवल पर पब्लिक ओपिनियंस को इम्पोर्टेंस देने शुरू हो गई थी। उसके अलावा जो यूनाइटेड स्टेट थी उसने Propaganda के लिए ऑपरेटर्स मतलब इस्टेब्लिश करना स्टार्ट कर दिए थे। उन्होंने दो किस्म के जो थे ऑपरेटर्स बनाए, पहला था साइकोलॉजिकल वॉरफेयर डिवीज़न और दूसरा था सी आई ए कोवर्ट ऑपरेशन। अब ये दोनों का काम ये था कि बेसिकली ये प्रोपोगंडास वगैरह में वर्किंग कर रहे थे। अब अगर कोल्ड वॉर की इसमें बात की जाए तो कोल्ड वॉर में भी काफ़ी इन्फ्लुएंस रहा प्रो Propaganda पर, मतलब कि Propaganda जो था वो इन्फ्लुएंस उस पर हो रही थी, वो एम्फसाइज कर रहा था, वो ज़्यादा बढ़ रहा था। और इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में भी इसमें काफ़ी हद तक जो था वो इम्पोर्टेंस रखता है। अब इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में इम्पोर्टेंट कैसे रखता है, जैसे मैंने बताया कि रेडियो जो था उसके थ्रू भी काफ़ी ज़्यादा प्रोपागेंडास के बारे में पॉलिसीज़ बनना शुरू हो गई थी। मतलब थ्रू रेडियो, पहले तो सिर्फ न्यूज़पेपर और बुक्स वगैरह के ज़रिए प्रोपागेंडास वगैरह जो थे वो स्प्रेड हो रहे थे, बट जब रेडियो आ गया तो उसके बाद काफ़ी हद तक ये ज़्यादा काम इंक्रीज़ हो गया और काफ़ी जल्दी ये काम होने लग गया था। सो, इसकी वजह से जो था उसमें काफ़ी चेंजेस आना शुरू हो गए थे इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन की वजह से। मतलब ग्लोबली जो डिप्लोमेसी थी और जो फॉरेन अफेयर्स थे वो चेंज होना स्टार्ट हो चुके हुए थे। अब इसके नेक्स्ट चैप्टर की बात करें तो उसका टाइटल है radio a breakthrough in mass communication. अब बेसिकली इसमें रेडियो की इन्वेंशन की बात की गई है, उसकी हिस्ट्री की बात की गई है और उसके अलावा उसमें जो चेंजेस आए जो रेडियो में टेक्नोलॉजी की वजह से उसके बारे में बात की गई है। तो जो रेडियो की इन्वेंशन थी वो लेट नाइनटीन सेंचुरी में हुई थी, जो मैस कम्युनिकेशन में एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू था। रेडियो की वजह से सिग्नल ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट हुई, जो लोग स्पेशली वीआईपी और पॉलिटिकल जो थे लीडर्स थे वो अपनी जो बातें थी या अपनी जो स्पीचेस थी वो रेडियो के थ्रू लोगों तक पहुंचाने लग गए थे। जैसे कायदे आज़म ने भी रेडियो के थ्रू ही जो था वो हम लोगों तक न्यूज़ पहुंचाते कि पाकिस्तान आज़ाद हो चुका हुआ। उसके अलावा इस दौरान भी रेडियो की वजह से न्यूज़पेपर और प्रिंटिंग की ज़रूरत काफ़ी हद तक कम हो चुकी हुई थी। और नेक्स्ट इसमें बात की गई है कि रेडियो बेसिकली जो था वो बना कैसे, तो इसमें रेडियो इस्टेब्लिश जो हुआ था वो 1873 में इस्टेब्लिश हुआ, जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने उसे इस्टेब्लिश किया था। उसके अलावा इसमें मेंशन किया गया है कि पहली ट्रांसफॉर्मेशन मतलब पहली ट्रांसमिशन कैसे हुई रेडियो के, मतलब पहली दफ़ा रेडियो पे किसने और कहाँ से बात की। और इसका जो नेक्स्ट पैराग्राफ है Marconi recognise as the radio inventor. अगर इस पैराग्राफ की बात करें तो इसमें बेसिकली मार्कोनी के बारे में लिखा गया है कि वो भी इन्वेंटर्स में से एक थे, फेमस इन्वेंटर।
उनकी कुछ डिटेल हिस्ट्री है। उसके अलावा और कुछ राइटर्स के बारे में जो थे इन्वेंटर जो साइंटिस्ट उनके बारे में बात की गई है। अदर एक अदर वर्क एक्नॉलेजमेंट की बात की जाए तो इसमें उन्होंने मेंशन किया है कि जो कुछ और ऐसे जो माइनर और साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसमें काम किया था, उनके बारे में जो उनकी कंट्रीब्यूशन क्या थी। एडवांसमेंट ऑन रेडियो टेक्नोलॉजी की बात करें तो इसमें काफ़ी ज़्यादा ऐसे पॉइंट्स हैं लाइक जिसकी वजह से रेडियो टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट आई थी। जैसे रेडियो टेक्नोलॉजी की जो नेगेटिवेशन थी वो रिप्लेस हो चुकी थी एंटरटेनमेंट और कम्युनिकेशन के साथ। दूसरा इसमें यह हुआ कि जो ट्रांजिस्टर रेडियोज़ थे वो ट्यूब रेडियोज़ के साथ ट्रांसफ़र हो गए मतलब रिप्लेस हो गए। कलर टीवीज़ और कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स जो थी वो ग्लोबल ब्रॉडकास्ट के साथ चेंज हो गई। पर्सनल कंप्यूटर्स का यूज़ शुरू हो गया उस दौरान। डिजिटल ट्रांसमिशन इन्हेंस्ड हुई रेडियो में। उसके अलावा नेक्स्ट जो है इसका world grab radio from a range of views, इसमें भी कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जैसे रेडियो में एएम और एफएम जो थी मॉड्यूलेशन स्टार्ट हो चुकी हुई थी, डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज पे ये मॉड्यूलेशन यूज़ कर रही थी ब्रॉडकास्टिंग करने के लिए। मैरीन रेडियो की बात करें तो इसमें वी एच एफ, ए एम और एफ एम जो थे वो यूज़ हो रहे थे कम्युनिकेशन के लिए। और सबसे इम्पोर्टेंट इसमें ये टेट्रा जो था सेलफ़ोन, वो भी मतलब टेट्रा एक सेलफ़ोन इंट्रोड्यूस करवाया गया था, डिजिटल सेलफ़ोन जो मिलिट्री स्पेशली यूज़ करती थी। शायद अगर आप हॉलीवुड की कुछ पुरानी मूवीज़ देखें तो उसमें ऐसे दिखाया जाता है, छोटे छोटे टेलीग्राम्स कह लें या जो होते हैं रोजर्स वगैरह वो यूज़ हो रहे होते हैं। और उसके अलावा ब्रॉडकास्ट में भी इसी के बारे में लिखा है कि ब्रॉडकास्ट कैसे होती थी और मतलब कैसे स्टेशन पे ब्रॉडकास्ट आई, फिर प्रॉब्लम्स फेसिंग क्या क्या थी।